अब पूलाथ ऑसलिए नोगे पार फैलित को तरह हमे इसके अपर डॉत रार किसे नोगों को भी इसादा सावणों के बार 2 बोशा था एंचाहरण है ए अशासर, और अब पर 30 सन इसकन, अप किस चीज्वार कर सकते हैं आप लोगों को यह नहीं पता कि तोनर को लगा के धूब में जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं इसके बेनिफिट रोटिन फॉलो कर रहे हैं जो कि आज की दूर में फॉलो करना बहुत ही जादा नेसेसरी है आल्दो आप कोई स्कूल कर लें, आप कॉलिज भी यूनिवस्ट्री गोइंग कर लें, आप मेरिड हैं, आप बेशलर हैं, आप जो भी हैं, वरकिंग वुमेन हूँ, मैं हाउस वाइफ हूँ, मैं चार बच्चे हैं, उसके बावजूद भी मैं अपनी स्किन का बहुत ख्याल करते हैं, फिर उसके इसके लिए बावजबिश भी हो, शर्णि का लिए और वाज भी तो आपनी स्किन का रहा है, अप लोग भी आपनी स्किन का बहुत जदा ख्याल रखा करें, एक तो बंदा होता है जो पहले से फेर होता है, जगर वो आप लोगों को पहले से बतारा रह कि दिएहं नहीं किन जिए नहीं कि लगाय कोई इंजिक्शन नहीं लगाएं कोई लिए में बाई प्रपर डियाइइज करती नहीं हुआ हूं ऊसी से ही मेरी स्किन बेहतर हुई रॉस इसी से ही मेरी नोस फेकल्स बनेव हैं वो खतम हुए यहाँ चीक्स बनने वगाए थाब तोनर क्यों इंपोर्टेंट है हमारी स्किन के लिए अप लोगों के पर डिपेंड करता है आप रेडिमेट टोनर यूज करते हैं या जो टोनर जो होता है और अच्छा नहीं होता आपकी स्किन के लिए और अगर आप और्गानिक टोनर यूज करते हो जो हाँ उसका रेडिमेट लेकिन उसका रेडिमेट बहुत अच्छा होगा आपकी स्किन आप देखेंगे आइससा बहुत भेतर हो रही है क्योंकि मैंने जैसे पहले बताया है कि टोनर होता है वो आपकी स्किन का पिएच लेव पर जाके वर्क करता है सिर्फ स्किन के उपर उपर काम नहीं करता और इसको अपलाए करने के प्रॉपर मेधर होता है जो मैंने अपने फ्रीज में टॉनर रखे होते हैं और मैंने लाइज वीडियो में भी दफाफ शेयर किया आप लोगों के साथ कि चछब तर फिर जब में निकान ले आती हूं खाने के कोई चीज निकान ले आती हूं तो मैं साथ ही अपने फेस पे स्प्रे कर लेती उसको लोग अफोर्ड ने कर सकते थे उनके लिए मैंने डियाइवाइ टॉनर भी बता दिया था कि आप लोग यह ट्राइकर करें उसके लिए मेरे फैवरिट इसके लावा यह कैरट का है क्योंकि यह बालों और फेस के लिए दोनों के लिए बहुता अच्छा है तो इसलिए में यह टॉनर जो है वह इस्तामाल करती हूं तीसरा जर मेरे पास टॉनर है वो कुकंबर का है कुकंबर क्या करता है आपके स्किन को हैड्रेट रखता है आपने डालना है जिनाब दूद और यह आपने कॉटन के साथ फेस पर लगाना है रेगिलर दूद कौन सा जो रौ मिल्क होता है कच्छा दूद वो और अपने फेस पर लगाना है कॉटन के साथ और सब रिजल देखेंगी कि एक मंद के अंदर आपका रंग वो बिल्कुल यह बाद आपको उसको निया बढ़ाना पड़ता है इनका यह है कि खराब नहीं होता है इनको फिरिज में रख दो जब यूज करना आपको शेक करो अच्छे से और फेस पर स्प्रे कर लो इसका भी बेनिफिट यह है कि आपकी स्किन के ओपर पोर्स होते ना उनको करने के बाद भी आप पर टॉनिंग लाज़मी डेव हैं इस चना आता है कि यह थी सुछे हैं अब तो लगाने के बाद यह भया और दो तेन म tenir थिन mo आंने यह रहरी हैं यह पोद्ट आप न करना चलते क्योंके यह बशाने नहीं जा सकते क्योंकि यह कुश्शिच्ट कुर करें पूरी राद लगा रहे हैं और घैनी को तो वेलेंड गुड है आपको टॉनर के दो तीन यूजिस बता देती हूं जिन लोगों ने पूरानी वीडियो नहीं देखी उनके लिए रिवाइज हो जाएगा और इनका यूज पता चल जाएगा और यह वाले जो टॉनर में आ माशमा और अब उस ut saidily2 आओ बार ग्रें करने में तुरी ध मजानीट कर चेज लगाने रह पर आपने जरू के बाद आपने इसकआपने इमकली करना है हर मेकप रिमूवर के बाद आपने इसको यूज करना है कोई भी अपने चीज लगाई जैसे फेस पेक हो गया वेक्सिंग हो गई थ्रेडिंग करवाई आपने फेस की आप उसके बाद भी टोनिंग को इस्तेमाल कर सकते हैं उससे आपको बहुत बहुत दफ़ा पता है वेक्स सेम टॉनयर गाजर काilles लगम करते हैं आपके बाल इतनी जपड़ा शैन कैसे करते हैं औरendes के इसको नुगाऊ है तंक वालों बाद रहुत को यह कुसा से था पर बाल कि आँए और शरहां तो यह फर्क होता है टानिंग करने का स्किन को और हैare को जो के भोस से हब दरूरत होती हमारे हैर को भी हमारी स्किन को भी तौक मर बालों उक्ता अभी यह प्लाऑ को भी कर सकते हैं यह घर आप यह और उर्गैनिक प्रोडक्त हैं और आप नहीं चाहते हैं कि आपके बाल डैमेज हों किसी भी रेडी-मेड चीज से तो आप प्लीज डियाए माई टोनर्स जो के आपको लोग बता रहे हैं कि यह ट्रस्ट्रेबिल हैं पर दर कैमिकल नहीं है आप वह यूस्ट्रेश मेह अप मैं की नियुक्षvention का लिचाखने लगाएं सबस्सक्राइब कर दो जुदूरी 8 टोनर में टोनर्यां को किसी इसकी बाउलगा रहा है अमने लिदा ईंका पॉपकों है इस संद अब और नोनों को जब मिक्स करके यूज सी यह ऊचलब ऑगा की स्किन को क्या इसकी इस मेचल इस तरुड़ के अविग्त पलाइट टी में अच्राइब में तर्ट से पैने ट्रेट कर लिया मैंने स्कीन के ओपर यह देखें आप रिव्यूज से और यह दो एमाइव देखें के जरोगों आप लिए गया हैं को कमर टोनल और रोस्वाइटर तो लाजमी लाजमी खरीड़ें मतलब यह चार्ज और टोनल है यह बहुत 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 यूसफुल है देखे मेरे पास इनके और भी पड़े हैं लेकिन जो मुझे बहुत सथा यूसफुल लगे ना मैंने शरी आप पे साथ शेयर की हैं बाकि मैं लिंक अगरा सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देती ह इंबोक्स में के ओपिंग पोर्स आपी फ्रेकल्स आपी पिग्मेंडेशन हैं हमारे फेस पे कैसे दूर होगी यह जो चीज है ना इन तमाम मसलों का हल है आप एक दफा इंको फॉलो करें कम सब एक वीक फॉलो करें इनको आपको रिजर्ट मिलेंगे इंडिया तक से मुझ पिए चीज यूज की और हमें बहुता बेनिफिट मिला तो आप लोग यूज करें और इसके बाद मेरे साथ एक हफ्ते बाद आप लोगों इसी वीडियो को नीचे अपने कमेंट शेयर करने हैं कि आपको क्या फर्ग मिला क्या आपको रिजर्ट आपको रिजर्ट आपको आप मैंने फिर्ट मिला तो यह मेरी आज की वीडियो थी आई होब कि आप जो जो लोग मुझे इंवोक्स कर रहे था उन सब की कंफीजन दूर हो गई होगी इस वीडियो के वजह से तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक को शेयर कर दो अगर किसी और को केमली में यह मसला है तो यह वीडियो उनके साथ भी शेयर कर दें मिलेंगा नेक्स वीडियो में तब तक ले लखिए का अपना धेर सारा ख्याल अलाहाफिज